नमस्कार दोस्तों, नैंसी बुटीक चैनल में आपका फिस्य स्वागत है, आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक नई वीडियो जिसमें मैं कोश्चन के आंसर देने वाली हूँ, काफी समय से आपके कोश्चन बहुत सारे हो गए थे, मैंने सोचा चलिए, आज एक वीडियो बनाके आपके कोश्चन के आंसर दे दिये जाए, तो चलिए सुरू करते हैं, उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजी, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजाओ, जादा से जादा शेयर कीजी, तो चलिए वीडियो स्टार्ट क तो मेरे बेटी कमेंट पढ़ेगी और मैं उसका जबाब दूँगी मैं मा अपने सहे का कि हर किसी का काम एक जैसे नहीं होता, इससे घबराना नहीं है, अपना काम चालू रखिए जी बिल्कुल सही बात है, ये मैंने बोला था पहले, तो ये बिल्कुल सही बात है कि हमें गबराना नहीं चाहिए, हमें अपने ओपर कॉंफिडेंस होना चाहिए, कि हम जो काम कर रहे हैं वो सही है, तो देखिए सब का काम एक जैसा नहीं होता ना, सभी का काम अलग होता ह आपने कहां से सीखा, मैंने कहां से सीखा और कोई कहां से सीख रहा है तो सबके काम करने का तरीका अलग होता है गुरू सबके अलग है तो सबका ही काम का तरीका अलग होता है तो इसलिए हमें बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए कि भी उसका काम बहुत अच्छा है शायद इसी लिए कस्टमर जादा आ रहे हैं तो हमें इन सब चीजों को बिलकुल भी ध्यान में नहीं रखना चाहिए बस अपने काम पे फोकस करना चाहिए कि हम बढ़िया से बढ़िया काम करके दें ताकि कस्टमर हमारा जो है बलकि नए कपड़े और सिल्वाने के लिए तो इन सब चीजों का बहुत ही हमें ध्यान रखना चाहिए धहरे से बात करना चाहिए कस्टमर से कस्टमर से बिलकुल भी एटिट्यूट में बात नहीं करना चाहिए जैसे कि उसकी ही जरूरत है जरूरत तो हमारी भी है तो हमे दीदी प्लाउग में तुर्पाई और हुक आप करती हो या करवाती हो तो कितने रुपे देना चाहिए तो देखिए रही बात मेरी तो हुक हाई मैं नहीं करवाती हूँ क्योंकि अगर हम सिलने वाला ही हुक हाई फिनिशिंग का काम करने लग जाएगा तो पूरे दिन में अनाज किसान उगाता है तो खाली अकेला वही दो नहीं खाता तो उसमें भी कई चीजे होती है हम तक पहुंसते वहां हाथों से होकर आता है तो इसी तरह से और काम का यही नियम होता है कि य позвол होوس इसी तरह से कस्टमर जो है कपड़े हम सिलते हैं उसको तुरपाई फिनिशिंग के लिए हम बहार बिचवाते हैं किसी को लेडी इस लड़की कोई भी होता है वो करते है तो उनको हायर करते है हम और रही बात रेट की रेट देखिए जैसे मैंने बताया कि हर किसी के अपने ए वीडियो में थोड़ा लोकेशन चेंज की है मैंने चट पे बना रही हूं वीडियो ताकि जो है थोड़ा रोशनी की भी प्रॉब्लम ना हो जैसे कई लोग कमेंट करके बताते हैं कि मैडम आपकी वीडियो में जो है बैक साउंड बहुत होती है और थोड़ा सा लाइटिं कि कभी कभी कुछ कस्टमर को फिटिंग कुछ ना पसंद आये तो बाते बनाते हैं इससे हर्ट भी होता है और ज्यादा ही डी मोटिवेट हो जाते हैं उस वक्त क्या करना होगा दोबारा से कॉन्फिरेंस बिल्ड करने के लिए तो देखिए कपड़े सिलने वाला कोई बग जाते हैं है ना तो कस्टमर सोचता है कि बेकार हो गया नहीं उनको आपने अच्छे से समझाना है अगर अगली वर वो आता है लेकर कंप्लेइन करता है तो आप उसको समझाओ और को कोई बात नहीं अगर ऐसी कोई बात मैं तुबारा से फिटिंग कर दूँगी ऐसी कोई दिकत नहीं तो उसको आपने समझाना है और वो मान भी जाते हैं अगर आप एटिटूट में रहोगे कि बेढ़ नहीं मैंने तो अच्छे से शिला था अपने धो दिया इसले खराब हो गया नहीं उसको थोड़ा से समझाना है और अच्छे से अपने करके देना है और रही कि हमारा confidence काम होता है तो नहीं अगर हम confidence कम करेंगे चोटी चोटी बातों से क्योंकि रोज हमें नए customer मिलते हैं इस तरह से अगर हम confidence अपना कम करने लगे तो काम नहीं कर पाएंगे अपने आपको बिल्कुल motivate करके रखना है और confidence को तो कम होने ही नहीं देना अपना काम अच्छे से करिए focus से करिए तो कभी भी आपके काम में complain नहीं आएगी और निरास्त तो बिल्कुल होना ही नहीं होता काम है यही काम में तो उच्छा निचा थोड़ा वो चल जाता है मैं प्लेज ऐसे ही वीडियो बनाते रहें हमें बहुत हैल्प मिलती है थैंक्यू मैं आपी लोगों के लिए वीडियो बनाती हूं क्योंकि हमारे टाइम में तो बिल्कुल यह यूटूब बगार था नहीं हमें हैल्प नहीं मिल पाती थी हम लोग को अपने गुरू के पास चैनल को सुल किया और मैं अपना वीडियो बनाते हूं ताकि आप लोगों कि किसी की भी मेरी वज़े से अगर हैल्प हो तो उससे मुझे बहुत ही खुशी मिलती है आप लोग करते हो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है कि मेरी वज़े से आप लोग को कुछ अच्छा तो अब तक आपने अपना बुटिक चालू कर लिया होगा आपने ओपन कर लिया होगा अपना बुटिक तो कमेंट करके जरूर बताईएगा कैसा आपका एक्सपीरेंस रहा आपने बुटिक खोला तो कैसा रहा फर्स डे और या अभी तक 15 दिन हो चुके है शायद आपके करेंगे अपने उत्श्मट करोंगे आप कमेंट करेंगे एक कमेंट करेंगे में आप खुंटी की कितना लेती हो टेकियं फिर delivering के थे हिसाब nichts कि मैं आपके एपना बotle में का और जैसे आप अगर नया भुटीक खोल रहे हो या अपने घर में कर रहे हो तो अप एरिया के साफ से नेया निया स्टार्ट कर रहे हो तो आपको कम रखना पड़ता है एपम क्या रिट है किसी और के अमालिच बहुत अच्छे अरिये में तो आप ज्यादा रेट होगा तो आप वो तो ले नहीं सकते, तो इसलिए हर चीज़ का अपने-अपने एरिया इंडिक करता है, कि आपकी एरिया में उसका काम का क्या रिट है, बहुत अच्छा है आपकी शॉप मैम, धेंक्यू, आपको मेरा बुटिक बहुत अच्छा लगा, आप भी अपने बुटिक खोल सकते है और इसी तरह से काम कर सकते हैं All the best मैं मैं गर पर ही स्टिच करती हूँ पर मेरे पास कस्टमर बहुत कम आते हैं जैसे के 15 या 20 दिन में एक या दो सूट आते हैं मैं प्लीज कस्टमर कैसे बढ़ाएं गर पर स्टिच करके प्लीज रिप्लाई दे तो देखिशे कि आप घर में सिलते हैं तो हो सकता है जएं गर किसी को पता तो लगता नहीं लोग जागते तो हैं धर स्टिच को काम हो रहर है तो फिरयों पहले पता खिर आप एक board बना के अपने घर के बाहर जरूर लगाएं ताकि लोगों को पता चले कि आप सिलाई करते हैं ऐसे तो खाली आपके जो जानने वाले होंगी आस पर उसके उनको पता होगा तो इक कदुका कोई सिलवाता होगा रोज तो कोई कप्रे में सिलवाता लेकिन आप चाहते होगी और जैसे को टैक में कई लोग होंगे रिलेटीव होंगे जानने वाले होंगे फ्रेंट सर्कल में होंगे तो उनको वट्सप पे आप अपना पैम्प्लेट शापके या मैटर लिखके कि भी यहां पे सिलाई की जाती है तो उस तरह से भी वट्सप के थरू भी आप प करनी ही होगी तब आपका बुटीक बहुत अच्छा चलेगा कोई माने नहीं रखता आप घर से कर रहे होंगे बाहर बस यह कि कस्टमर को आने जाने वाले को दिखना तो चाहिए कि यहां कोई सिलाई करता है तो उसके लिए आपको बोल्ड लगाना पड़ेगा तो इस तरह से करिए आपका काम बहुत अच्छा चलेगा हाई मैं जैसे आपने कहा कि स्टार्टिंग में से लाई की रेट कम रखें बट मैंने पिछले दस महीने काफी कम रेट रखें पर इतना रिस्पॉंस नहीं मिल रहा और पैंपलेट से तो मुझे एक भी कस्टमर नहीं मिला चलि रिपीट कस्टमर हो रहा है की नहीं हो रहा है अगर मयान के चलिए वो कस्टमर रपीड नहीं नहीं से लवाने आ ठ्की थो इसमें कम सक nahukरासा नहीं के रहा है इसका मनदुर आठीनस कम मत करिये या काम में थोड़ी सी फिनीशिंग में कमी हो तो उसको थोड़ा सा आप दूर कर लीजे कंद़ीओं को तो बहुत ही अच्छा आपका काम चलेगा सिलाई तो ऐसा काम है कि कोई मतलब खाली बैठी नी सकता मैं इतना गरंटी से कह सकते हुआ शिलाई का काम ही ऐसा है कि कोई भी नई ऐसा है कि खाली बैठे बस जो आपको हो सकते है कि आपको लगता है हर इनसान सोचते है मैं परफेक्टू नहीं कोई भी परफेक्ट नहीं होता हो सकते कस्टमर के अकॉर्डिंग आप नहीं खर रहे हैं उतर पा रहे हो तो इसको आप जोईन कर लिए और थोड़े सावर प्रैक्टिस कर लिए यही कहुंगी आपसे तो जैसे आज कर पैंट प्लाजो यह सब चीजे चल रही हैं पहले वाले लोग नहीं है कि बहुत ही कम लोग पैंथे हैं बहुत जदा 50 50 60 केशगे होंगे वही लोग सल्वारे पैनते हैं नहीं तो इस एज के लोग भी पेंट भाल रहते हैं उसमे revenue रहता है उसमें लास्टिक होता है तो जंजट भी नहीं रहता नाराबाद Mayim तो यह सब चीज है ना आपको थोड़ा सा टेकनिक को चेंज करना पड़ेगा हो सकता है आप सिरफ सलवारे बनाते हो पुराने टाइप से ही तो चीजों को चेंज करिए थोड़ा सा कामों में अपने चेंज लाइए तो इस तरह से और फिर थोड़ा सा डिस्प्ले भी कीजें तो इस तरह से जो है थोड़ा सा काम को चलाने में आपकी हेल्प होगी तो इन सब बातों को आप फॉलो कीज़े तो भगवान चाहेंगे तो बहुत अच्छा आपका काम चलेगा मैम आप सूट के बच्चे कपड़े का क्या करते हो देखिए सूट के कपड़े का जैसे कि अब तो मेरे पास इतना टाइम होता नहीं है कि मैं कुछ कर पाऊं लेकिन जब बच्चे छोटे थे उनको फ्राग जबले वगएरा बनाके मैं पहना दिया करती थी परोसियों के बच अगर मैडम मेरे कपड़े दे देना तो मैं दे देती हूं और उसके अलावा भी आप कुछ यूजफुल चीज़े बनाना चाहें तो बैक बना सकते हैं जैसे मैंने वीडियो भी पीछे डाली थी एक बार तो बैक बना सकते हैं आप रोटी के रुमाल बना सकते हैं तो काफ लोग मेरे से ले जाते हैं कि मैडम चमकीले कपड़े आए तो दे देना काना जी के कपड़े बना लें तो कुल मिला के कोई भी सिलाई का कपड़ा बिल्कुल वेस्ट नहीं होता किसी को भी दे दे तो फिर आज की वीडियो यहीं खतम करते हैं उमीद करते हूं आपके सबी देखिएगा जाके और मुझे भी all the best बोलिए और मैं भी आपको all the best बोलती हूं तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार